पढ़ाई चालू है ना एक्जाम्स हमारे पास हैं तो आपको क्या करनी है हर रोज हर सब्जेक्ट की रिविजन करनी है तो देखो पिछले वीडियो में हमने क्या देखा था स्वर और व्यंजन इनका रिडिंग दिया था कैसे पढ़ते हैं यह मैंने आपको बताया था आपको तो अब पढ़ाई अच्छी और इजी लग रही है ना तो अब इसके आगे क्या है उन व्यंजनों और स्वरों का मिला करके कुछ शब्द बनते हैं वह शब्दा आज से हम देखने वाले हैं क्या है आज हम कौन से शब्द देखने वाले हैं बीना मात्रा वाले शब्द उसमें कैसे शब्दा बीना मात्रा वाले लेकिन कितने अक्षरों वाले दो अक्षरों वाले शब्द आज हम देखने वाल आप समझो, अब देखो, यहाँ पे एक घर का चित्न दिखाई दे रहा है, यह कौन सा चित्न है, कप, और यह बहुत सारे फोल है, आम है, पपिता है, सेफ है, केला है, अमरुध है दिखाई दे रहे है इना सारे फोल आपको, तो देखो, ये घर, घर कितने अक्षरों से बनता है, घर और र, इन दो अक्षरों से कौन सा शब्द बनता है, घर यानि कितने अक्षरों का मिलान करने के बाद, ये शब्द बन गया, दो अक्षरों के, क, प, क, प, ये दो अक्षरों का मेल करने के बाद, एक शब्द तयार ह कुण सा कप अब यहाँ पर देखो हो ल हो और ल का मिलान करने के बाद कुण सा शब्द दयार हो गया फल तो अब आपको पढ़ना है मेरे साथ पढ़ो पढ़ो कप मन जट कल हट सच चल सब पल मत आपको भी ऐसा पढ़ने का प्रयास करना है इसके आगे क्या है पढ़ो और सुनाओ अब देखो मेरे साथ आपको भी पढ़ना है अब बस कर घर पर चल यहाँ पर डंडा दिखाई दे रहा है यहाँ पर स्टैंडिंग लैन यह क्या है हिंदी में इसे फूल स्टॉप के दे यह है ना स्टैंडिंग लैन जो इसे हिंदी का फूल स्टॉप यानि की क्या दंडा कहते है हट मत कर हट मत कर अब फल चक अब फल चक आकर पढ़न सच सच कहां डर मत कल कल मत कह। कल कल मत कहां बस पर चाड़ जब तक हट मत कर ये क्या होगे बिनावात मातरा वले शब्दों में से दो अक्षरों का मीलान करने के बाद जो शब्द तयार होते हैं यह हमने देखा हैं यह क्या है हमारी रिविजन है अब इसके आगे क्या है बिना मातरा वाले लेकिन तीन अक्षरों वाले शब्द हम देखने वाले हैं यहां हम रिविजन की तोर पर ले रहे हैं आपका यह पहले हुआ है लेकिन एकजाम पास है इसके लिए हम रिविजन कर रहे हैं देखो करन कलम पकड तीन अक्षरों वाले शब्द करन एक दो तीन अक्षरों का मिलान करने के बाद करन यहां नाम तयार हो गया कलम यह भी तीन अक्षरों का मिलान करने के बाद ही कलम यहां शब्द तयार हो गया वैसे ही पकड इस इस शब्द में भी तीन अक्षरे है याने कि क्या तीन अक्षरों वाले शब्द देखो देखो पढ़ो और समझो अब देखो ये पिक्चर कौन सा है बतख ये कौन सा तो फूल है ना कौन सा कमल का फूल कमल इन तीन अक्षरों का मिलान करने के बार ये शब्द दयार हो गया है कमल कलश इन तीन अक्षरों का मिलान करने के बाद कौन सा शब्द दयार हो गया है कलश अब मेरे साथ आपको पढ़ना है अमाना, भरत, रमाना, सड़का, मगरा, चरन, कलम, भवन, मतर, गगन अब आगे रेखों पढ़ों और सुनाओं क्या है पढ़ों और सुनाओं मेरे साथ आपको भी रीडिंग का प्राक्टिस करना है करन, कलम, पकड़, करन, कलम, पकड़, यहाँ पे जो स्टेंडिंग लाइन है यह क्या है हिंदी का हिंदी में फुल स्टॉप है हिंदी में ऐसा फुल स्टॉप होता है समझ में आया डंडक केते इसे करन कलम पकड पूर्ण विराम क्या पूर्ण विराम इसे क्या केते फुस्टर पेने हिंदी में पूर्ण विराम डंड़क केते इसे करन कलम पकड पवन रमान अमान घर चल सडक पर ठर ठर कर मच चल इधार उधर मच कर भवन पर कलश रख करान भजान कर छट पर मत चड़ अब अकड मत कलम पकड़ कर चड़ तो आपको क्या करना है? फीक से इसी तारहां दो अक्षरो वाले शब्दां और तीन अक्षरो वाले शब्दां पढ़ कर अपनी नोट्बुक में लिखने हैं कौन कौन से शब्दां? दो अक्षरो वाले शब्दां और तीन अक्षरो वाले शब्द में जो पढ़ो और सुनाओ वह है जो पढ़ो और सुनाओ दो अक्षरो वाले शब्दों का भी पढ़ो और सुनाओ लिखना है और तीन अक्षरों वाले सब्दों का भी पढ़ो और सुनाओ यहां आपका होमवक है समझ में आया पढ़ाई ठीक से करो अब हमारी क्या चालू है रिविजन चालू है धन्यवाद